नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। हिंदी सिनेमा की दिग्गज अभिनेत्री आशा पारेख किसी पहचान की मोहताज नहीं है। एक्ट्रेस ने अपने शानदार अभिनय और डांस से लोगों के दिलों में अलग पहचान बनाई है। एक्ट्रेस का जन्म दो अक्टूबर उन्नीस सौ बयालीस में मुंबई में हुआ था। आशा जी ने अपने करियर की शुरुआत बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट की थी। एक्ट्रेस शानदार अभिनेत्री होने के साथ साथ कमाल की डांसर भी हैं और इस बात का सबूत है उनके गाने। कांटा लगा ही देख लीजिए। आशा पारेख को हाल ही में दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। एक्ट्रेस इस बार अपना एटीथ birthday मना रही हैं। तो आइए उनके जन्मदिन पर उनके जीवन से जुड़ी कुछ दिलचस्प बातों को जानते हैं। आशा पारेख की पहली फिल्म दिल देके देखो खूब सुपरहिट रही थी। एक्ट्रेस की पहली फिल्म से उनके नाम का डंका बजने लग गया था। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आशा पारेख को एक प्रोड्यूसर ने फिल्म से इसलिए हटा दिया था क्योंकि उन्हें लगता था कि आशा जी स्टार मटीरियल नहीं है। इस घटना के आठ दिन बाद ही एक्ट्रेस ने अपनी पहली फिल्म दिल देके देखो साइन की थी। आशा जी ने कटी पतंग, आन मिलो सजना, घराना, तीसरी मंजिल ऐसी कई हिट फिल्में दी हैं। एक्ट्रेस ने सिर्फ देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी स्टेज परफॉर्मेंसेस दी हैं। उनकी अदाकारी के आज भी लोग कायल हैं। लेकिन सक्सेसफुल करियर होने के बावजूद आशा पारेख ने कभी शादी नहीं की। ऐसा कहा जाता है कि डायरेक्टर नासिर हुसैन जब पहली बार आशा पारेख से मिले तो उन्हें आशा जी में एक्टिंग के सभी गुण दिखे थे। उन्होंने आशा जी को अपनी फिल्म में काम दिया। काम के दौरान दोनों की नजदीकियां बढ़ी, लेकिन आशा पारेख ने कभी नासिर से शादी नहीं की। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि वो कभी नहीं चाहती थी कि नासिर का परिवार टूटे, इसलिए उन्होंने कभी भी नासिर से शादी नहीं की। आशा जी ने आगे कहा, मैं मानती हूँ कि शादी मेरी किस्मत में कभी नहीं थी। बता दें, नाइनटीन नाइंटी टू में एक्ट्रेस को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वहीं दो हज़ार दो में आशा पारेख को फिल्म फेयर का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला था और इसके साथ ही ट्वेंटी ट्वेंटी में अदाकारा को दादा साहेब फाल्के अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। आशा पारेख ने हमेशा अपने अभिनय और नृत्य कला से सिर्फ और सिर्फ लोगों को मोहित किया है। अब चाहे कटी पतंग की मधु हो या फिर आया सावन झूम के की आरती, आशा पारेख हमेशा एक एक्टर के तौर पर हम सभी के दिलों में अमर रहेंगी। खैर, आप भी इस पर अपने व्यूज कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की छोटी और बड़ी तमाम खबरों की जानकारी के लिए जुड़े रहिए मेरे यानी अंशिका शर्मा के साथ, सिर्फ और सिर्फ न्यूज नेशन पर। धन्यवाद।